नमस्कार, आज की परिचर्चा में आपका स्वागत है। मैं हूँ चंद्रदेव यादव और हमारे विषय विशेषज्ञ हैं डॉक्टर बिपिन तिवारी। डॉक्टर बिपिन तिवारी गोवा विश्वविद्यालय के हिंदी विभाग के असिस्टेंट प्रोफेसर हैं और हिंदी आलोचना पर गंभीर लेखन करते रहे हैं। आज हमारी चर्चा का विषय है श्री शारदा, हंस, मतवाला, चांद, माधुरी, सुधा पत्रिकाओं की भाषा। चर्चा शुरू करने से पहले यह जान लेना जरूरी है कि इन पत्रिकाओं को निकालने के पीछे कौन-कौन से उद्देश्य थे और उन्होंने हिंदी भाषा का रूप गढ़ने में किस तरह भूमिका निभाई। राष्ट्रीय आंदोलन के दौर में भाषा के प्रश्न को भी बहुत गंभीरता से लिया जा रहा था। राजनीतिक व्यक्ति जहां भाषा के प्रश्न को अपने भाषणों में, अखबारों, पत्रिकाओं में, लेखों के माध्यम से गंभीर ढंग से विचार कर रहे थे, इसके साथ ही साहित्यिक पत्रिकाओं के माध्यम से भी हिंदी भाषा का एक रूप निश्चित करने का प्रयास किया जा रहा था। यह प्रयास उस दौर की पत्रिकाओं में वह चाहे भारतेंदु हरिश्चंद्र द्वारा संपादित कवि वचन सुधा, हरिश्चंद्र मैगजीन, बाला बोधिनी या फिर प्रताप नारायण मिश्र, बाल मुकुंद गुप्त द्वारा संपादित किए गए पत्र पत्रिकाओं में भी देख सकते हैं। हिंदी भाषा को सुधारने में उस दौर की पत्रिकाओं का खासा योगदान है। इस दौर की पत्रिकाओं की भाषा अलग-अलग संपादकों के हिसाब से अपना स्वरूप अख्तियार करती है। श्री शारदा, हंस, मतवाला, चांद, माधुरी, सुधा पत्रिकाओं की भाषा किस तरह की थी? संपादकों ने भाषा को एक रूप स्थिर करने में किस तरह के प्रयास किए? पत्रिकाओं में व्यंग्य के स्वर को किस तरह से साहित्यिक रचनाओं में शामिल किया गया, आदि बिंदुओं पर यहाँ चर्चा की जाएगी। हम बात करते हैं श्री शारदा पत्रिका की भाषा कैसी थी।
श्री शारदा पत्रिका का प्रकाशन जबलपुर से 21 मार्च 1920 को हुआ। यह हिंदी की मासिक पत्रिका थी। इस पत्रिका के संपादक नर्मदा प्रसाद थे। श्री शारदा पत्रिका के सहयोगियों में केशव प्रसाद पाठक, सुभद्रा कुमारी चौहान, माखनलाल चतुर्वेदी, पंडित रूप नारायण पांडे जैसे प्रसिद्ध साहित्यकार थे। यह पत्रिका मूलतः साहित्यिक थी। हिंदी की साहित्यिक पत्रकारिता में छायावाद को सर्वप्रथम मान्यता प्रदान करने का श्रेय श्री शारदा पत्रिका को जाता है। यह पत्रिका तीन वर्ष तक प्रकाशित हुई। इस पत्रिका में साहित्य के अलावा इतिहास, राजनीति, दर्शन, कृषि, समालोचना आदि विविध विषयों से संबंधित सामग्री प्रकाशित होती थी। इस पत्रिका की भाषा में कहीं तो विचारों की प्रखरता देखने को मिलती है तो कहीं प्राकृतिक भावों को बहुत गहराई से व्यक्त किया गया है। पत्रिका ने छायावाद को हिंदी साहित्य में प्रतिष्ठित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। यह पत्रिका अल्प समय में ही अपनी सशक्त उपस्थिति बनाने में सफल रही, जिसका प्रमाण उस दौर के साहित्यकारों का रचनात्मक सहयोग है। श्री शारदा पत्रिका ने भाषा का ऐसा रूप निश्चित किया जो उस समय की कम पत्रिकाओं में देखने को मिलता है। अब हम बात करते हैं चांद पत्रिका की भाषा दृष्टि किस तरह की थी। नवंबर 1922 में प्रयाग से राम रख सिंह सहगल ने मूलतः स्त्रियों के सर्वांगीण उत्थान पर केंद्रित चांद पत्रिका का प्रकाशन किया। यह सचित्र मासिक पत्रिका थी। चांद ने अपनी प्रखरता के कारण हिंदी जगत में विशिष्ट स्थान बना लिया था। चांद के प्रारंभिक अंक भारतीय नारियों के सर्वांगीण उत्थान के उद्देश्य से प्रेरित उत्तम रचनाओं से भरे पड़े हैं। चांद पत्रिका ने कई महत्वपूर्ण विशेषांक निकाले, जिसमें वैश्य अंक, मारवाड़ी अंक, फांसी अंक, अछूत अंक आदि हैं। इन अंकों में चांद पत्रिका की भाषा और उसके सरोकारों को देखा जा सकता है। इस पत्रिका में सीधे-सीधे विचार व्यक्त किए गए हैं, उनमें किसी तरह का बनाव नहीं है, वह चाहे संपादक प्रकाशक की अपील हो या फिर लेख का मजमून। इसे एक उदाहरण से देख सकते हैं। मेरी व्यक्तिगत अपील। प्यारे पाठकों, चांद का प्रकाशन नवंबर 1922 ईस्वी से आरंभ हुआ।
अब तक चौंसठ अंक प्रकाशित हो चुके हैं। पिछले लगभग साढ़े पाँच वर्षों से जहाँ तक मुझसे हो सका, तन, मन और धन से मैंने भारतीय समाज तथा महिला मंडल की सेवा करने का प्रयत्न किया है। यह मेरे जीवन का एकमात्र ध्येय था और आज तक इतनी अधिक कठिनाइयाँ सहते हुए भी मैंने सदा अपना कर्तव्य पालन करने का यथाशक्ति प्रयत्न किया है। जो कार्य मेहनत से हो सकता था, मैं ईश्वर को साक्षी देकर कहता हूँ, मैंने उसे ईमानदारी से निभाने का प्रयत्न किया है। पाठकों को जानकर आश्चर्य होगा कि पिछले छह वर्षों से अधिक समय हो गया, मैंने एक रोज भी विश्राम नहीं किया। रविवार हो या अन्य छुट्टी, होली हो या दिवाली, मैं 12 से 16 घंटे तक कार्य करता रहा हूँ। पर प्रकृति से बहुत दिनों तक युद्ध नहीं किया जा सकता। अब मैं परास्त हो रहा हूँ। वर्षों से मेरी आँखों में तकलीफ है, स्वास्थ्य भी दिनों दिन गिरता जा रहा है। इसीलिए मैं एक बार फिर पाठकों से अपील कर चाँद की भाग्य परीक्षा करूँगा। चाँद के फांसी अंक की भाषा में एक अलग तेवर देखने को मिलता है। मनुष्य को जीवन ईश्वर ने प्रदान किया है और सच्चे न्याय से उसको वापस भी ले सकता है, तो केवल वही, अन्य किसी प्राणी को जीवन लेने का अधिकार नहीं, क्योंकि ईश्वर के अतिरिक्त कोई दूसरा व्यक्ति जीवन दान करने की शक्ति ही नहीं रखता। अपराधी को मृत्युदंड देना न तो न्याय से उपयुक्त कहा जा सकता है और न ही सद्विचार से। मृत्यु का दंड प्रायः हत्याकारी एवं षड्यंत्र, विप्लव, राष्ट्र विद्रोह के अपराधियों को मिला करता है। सेना में इस दंड का विधान कायरता दिखाने, युद्ध क्षेत्र से पीठ फेरने अथवा सैनिक रहस्यों को प्रकट करने पर होता है। अब यदि हम इन प्रत्येक कारणों पर पक्षपात और स्वार्थ रहित विचार करें तो इस अमानुषिक दंड का समर्थन न तो न्याय से होगा और न विवेक युक्त बुद्धि से। पत्रिका के अछूत अंक की भाषा बहुत संयमित है, पर वह ऐसी भाषा है जो पाठक को पढ़ते समय अपने बारे में सोचने को मजबूर करता है। समानता की भावना ही समाज सेवा का मूल मंत्र है। चाहे आपका उद्देश्य कितना ही ऊंचा क्यों न हो, चाहे आप में त्याग की प्रवृत्ति अपनी पूर्ण पराकाष्ठा को ही क्यों न पहुंच गई हो, चाहे आपने सेवा धर्म के परिपालन के लिए अपने सर्वस्व तक की तिलांजलि क्यों न दे दी हो, पर जब तक आपके हृदय में समानता के सिद्धांत के प्रति श्रद्धा उत्पन्न नहीं होती, जब तक आप देश के प्रत्येक बालक को समभाव से देखने में समर्थ नहीं होते, जब तक आपके हृदय में त्याग के साथ विनम्रता का भी भाव लीला नहीं करने लगता, तब तक आपकी सेवा का, आपकी त्यागमयी साधना का वैसा सुंदर फल नहीं हो सकता।
चांद पत्रिका में भाषा का तेवर कथ्य के हिसाब से बदलता है, लेकिन पत्रिका की भाषा असंयमित नहीं है। किसी के खिलाफ कोई व्यक्तिगत टिप्पणी नहीं है। चांद पत्रिका का हिंदी भाषा को सुधारने और साहित्य को समृद्ध करने में बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। हम बात करते हैं माधुरी पत्रिका की भाषा में किस तरह की नवीनता होती थी। नवल किशोर प्रेस लखनऊ से विष्णु नारायण भार्गव ने 30 जुलाई 1922 को साहित्यिक पत्रिका माधुरी का प्रकाशन किया। माधुरी के संपादक दुलारे लाल भार्गव और रूप नारायण पांडे थे। इसके अतिरिक्त कुछ समय तक पत्रिका का संपादन जगन्नाथ दास रत्नाकर और ब्रज रत्न दास ने भी किया। आगे चलकर पत्रिका का संपादन आचार्य शिव पूजन सहाय और प्रेमचंद ने भी किया। माधुरी एक ऐसी पत्रिका थी जो चित्रों के साथ छपती थी, जिसमें फिल्मी लेखकों की और साहित्य लेखकों दोनों की रचनाएँ एक साथ छपती थीं। इसी पत्रिका में अमृतलाल नागर की पहली कहानी छपी थी। प्रवेशांक में उद्देश्य को कुछ इस भाषा में स्पष्ट किया गया। हिंदी में उच्च कोटि के साहित्य को उत्पन्न करना, हिंदी के हर अंग को अलंकृत करना, हिंदी की नवलेखन शैली में आवश्यक सुधारों की चेष्टा करना, जनता के मनोरंजन के साथ ही हिंदी और देश की सेवा करना, हिंदी के एक सर्वोत्कृष्ट सर्वांग सुंदर साहित्य संबंधी वृहत पत्रिका के अभाव को दूर करना। इस नीति से पता चलता है कि पत्रिका का उद्देश्य मात्र साहित्यिक नहीं था, इसमें मनोरंजन को भी पत्रिका के उद्देश्य में माना गया था। इसी कारण पत्रिका की भाषा में शुद्ध साहित्यिक और फिल्मी दो तरह की भाषा देखने को मिलती है। साहित्यिक भाषा का एक उदाहरण प्रस्तुत है। हमारे मित्र को मालूम होगा कि महाभारत काल में अरब या ईरान आर्यों के लिए कोई अपरिचित स्थान न थे। परस्पर गमनागमन होता रहता था। उस समय मुसलमान धर्म का जन्म न हुआ था और अरब जाति मूर्ति पूजा में रत थी। एक नहीं, अनेक देवताओं की पूजा होती थी। बहुत संभव है उनकी वेशभूषा भी आर्यों से मिलती जुलती रही हो। सिधियन, हूण, कुशन आदि जातियां उत्तर पश्चिम से आकर आर्यों में सम्मिलित हो गईं। माधुरी एक ऐसी पत्रिका है जो पाठकों के दम पर 75 वर्षों तक निकलती रही।
इसमें चुटीले कार्टून, व्यंग्यपूर्ण विचारोत्तेजक लेख आदि छपते थे। इन सभी में भाषा के स्वरूप को ख़ासतौर से ध्यान में रखा जाता था। लेख में किसी के खिलाफ कोई व्यक्तिगत टिप्पणी न हो और यदि यह लेख की खास ज़रूरत हो तो उसकी भाषा बहुत ही संयमित होनी चाहिए। माधुरी पत्रिका ने लोगों की रुचियों का परिष्कार करने के साथ भाषा का नवीन रूप भी प्रस्तुत किया, जिसमें कई दूसरी भाषाओं के शब्दों, मुहावरों का योग था। अब हम बात करते हैं मतवाला पत्र की भाषा कैसी थी। मतवाला पत्र का प्रकाशन 26 अगस्त 1923 को कलकत्ता से हुआ, जिसका संपादन मतवाला मंडल के लोग करते थे। इस पत्र में निराला जी की कविताएँ, आलोचनाएँ छपती थीं और शिवपूजन सहाय के गद्य लेख प्रकाशित होते थे। मतवाला पत्र ने पहले ही अंक से लोगों को अपना मतवाला बना दिया। इस पत्र में हास्य व्यंग्य का ऐसा अनूठा तेवर था जो उससे पहले हिंदी पत्रकारिता में नदारद था। हिंदी जगत की चार महान विभूतियाँ सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, शिवपूजन सहाय, महावीर प्रसाद सेठ और मुंशी नौजादिक लाल के एक जगह जुटने से वह साहित्यिक संयोग बना जिससे मतवाला मंडल की नींव पड़ी। मतवाला पत्रिका की भाषा में चुटीले व्यंग्य का एक उदाहरण प्रस्तुत है। शिवपूजन सहाय जी आत्मकथा शीर्षक लेख में लिखते हैं, साहित्य में तो विचित्र धांधली मची हुई है, विशुद्ध साहित्य सूली पर चढ़ाया जा रहा है, भ्रष्ट साहित्य पालने में झूल रहा है, राष्ट्रीय पोथियाँ जब्त हो रही हैं, गंदे उपन्यासों का प्रचार बढ़ रहा है, सच्चे इतिहास के मुँह में कपड़ा ठूंस दिया गया है, मिथ्या इतिहास सरे बाजार गला फाड़ कर चिल्ला रहा है। वहीं नौजादिक लाल की भाषा में एक अलग तेवर देखने को मिलता है। मनुष्य जो कुछ करता है उसे एक उद्देश्य स्थिर करके करना पड़ता है। सच तो यह है कि बिना उद्देश्य के, बिना लक्ष्य के कोई कार्य हो ही नहीं सकता। संसार की प्रगति में भी एक उद्देश्य छिपा हुआ है। सूक्ष्म दृष्टि से विचार करने पर प्रत्येक वस्तु की प्रगति में एक उद्देश्य दिखाई पड़ता है। अभिप्राय यह है कि जहाँ प्रगति है वहाँ उद्देश्य या लक्ष्य भी है, और कानपुर जाना किसी का लक्ष्य होगा तो इस लक्ष्य के साथ कानपुर तक की प्रगति भी होगी। जब कोई प्रगति लक्ष्यहीन होती है तब लक्ष्य भ्रष्ट होने के कारण उसे अपना सरल मार्ग भी छोड़ना पड़ता है।
जबकि पत्र में प्रकाशित रचनाकारों की भाषा एक अलग तरह की दिखाई पड़ती है। राधा मोहन गोकुल लिखते हैं, हमारे देशवासी राष्ट्रीयता और देश के नाम पर नाचने लगते हैं। इन्होंने इस बात की नकल अंग्रेजों से सीखी है, किंतु बात की असली तह तक नहीं पहुँचे। देसी का नाम धीरे धीरे करते करते इन्हें इतना प्यार हो गया है कि यह देसी शराब को अंग्रेजी या विदेशी शराब से अच्छी समझकर पीना भी देश प्रेम का परिचायक काम समझते हैं। अब हम बात करते हैं सुधा पत्रिका की भाषा कैसी थी। सुधा पत्रिका का प्रकाशन लखनऊ में 1927 में किया गया। इस पत्रिका के संपादक बनारसी दास चतुर्वेदी थे। इस पत्रिका का उद्देश्य नए साहित्यकारों की रचनाओं को पत्रिका में प्रकाशित करके उनको प्रोत्साहित करना था, साथ ही हिंदी साहित्य को समृद्ध करना भी था। इस पत्रिका का संपादन आगे चलकर सूर्यकांत त्रिपाठी निराला ने भी किया। प्रारंभिक दौर में उनकी कविताएँ इस पत्रिका प्रकाशित होती थीं। बाद में उनके चुटीले व्यंग्य भी प्रकाशित होने लगे। सुधा पत्रिका की भाषा में लखनऊ की ठाठ को देखा जा सकता है और भाषा में व्यंग्य के स्वर को भी। इस तथ्य को कुछ उद्धरणों से देख सकते हैं। सुधा 1932 में हिंदी रंगमंच की आवश्यकता शीर्षक से एक लेख छपा, जिसमें भाषा के तेवर का मूल्यांकन कर सकते हैं। हिंदी में स्टेज पर खेले जाने वाले योग्य सुरुचि संपन्न श्रेष्ठ साहित्यिक नाटकों का नितांत अभाव है। इस अप्रिय सत्य को हमें स्वीकार कर लेना चाहिए। दूसरों की इस संबंध में चाहे जो धारणा हो, किंतु यह बिल्कुल ठीक है कि आज तक हिंदी में दो चार ही ऐसे नाटक लिखे गए हैं जो सफलतापूर्वक रंगमंच पर खेले जा सकें और साथ ही कला की दृष्टि से भी उच्च कोटि को हों। इस लेख में हिंदी साहित्य की कमी को जिस ढंग से प्रस्तुत किया गया है वह सिर्फ उपहास के स्वर में नहीं है। इस उद्धरण से यह भी पता चलता है कि साहित्य में यदि कोई कमी रह जाती है तो उसकी तरफ इशारा संयत भाषा में करना भी पत्रिका का लक्ष्य होना चाहिए। वहीं एक अन्य उद्धरण से भाषा के स्वरूप को समझ सकते हैं। संस्कृत और हिंदी साहित्य में स्त्रियों को अबला कहने की प्रथा बहुत दिनों से चली आ रही है, किंतु भारत के आदिम इतिहास से लेकर अब तक लाखों स्त्रियों ने अपने इस नाम की निरर्थकता सिद्ध कर दी है। आजकल के उन्नति के युग में तो उन्हें अबला कहना एक वितंडा मात्र है।
दरअसल यह निराला हिंदी समाज के लोगों द्वारा निर्मित कर लिए गए दृष्टिकोण की तीखी आलोचना कर रहे हैं, जिस कारण भाषा में प्रश्नवाचक चिन्हों, अर्ध विराम आदि का बहुतायत में प्रयोग किया गया है। वहीं जब वह मनुष्य की नियति के बारे में कहते हैं तो भाषा में संयुक्त वाक्यों का प्रयोग अधिक मिलता है। इससे पता चलता है कि सुधा पत्रिका की भाषा संपादकों के हिसाब से बदलती है और कई बार विषय के हिसाब से भी इसमें परिवर्तन दिखाई पड़ता है। सुधा पत्रिका ने नई पीढ़ी को साहित्य और भाषा के संस्कारों से युक्त किया और उनमें साहित्य की नई चेतना भी पैदा की। अब हम बात करते हैं हंस पत्रिका की भाषा किस तरह की थी। प्रेमचंद ने हंस पत्रिका का प्रकाशन संपादन उस समय किया जब भारत में आज़ादी का आंदोलन गांधी जी के नेतृत्व में चल रहा था। हंस पत्रिका निकालने के पीछे प्रेमचंद का सीधा सा उद्देश्य था कि भारत की जनता और ख़ासतौर से हिंदी भाषा भाषी जनता में देश समाज के प्रति जागरूकता पैदा करना और उनमें साहित्य के संस्कार पैदा करना। इसके पहले के हिंदी साहित्य पर नज़र डालें तो पता चलता है कि हिंदी के तिलिस्मी अय्यारी उपन्यासों में संयुक्त वाक्यों और जटिल शब्दों की भरमार थी। इस तथ्य को उस दौर की पत्र पत्रिकाओं की भाषा में भी देख समझ सकते हैं। प्रेमचंद जी हंस की पृष्ठभूमि के बारे में लिखते हैं, हंस के लिए यह परम सौभाग्य की बात है कि उसका जन्म ऐसे शुभ अवसर पर हुआ है जब भारत में एक नए युग का आगमन हो रहा है, जब भारत पराधीनता की बेड़ियों से निकलने के लिए तड़पने लगा है। इस तिथि की यादगार एक दिन देश में कोई विशाल रूप धारण करेगी। बहुत छोटी-छोटी तुच्छ विजयों पर बड़ी-बड़ी शानदार यादगारें बन चुकी हैं। इस महान विजय की याद क्या और कैसे बनावेंगे, यह तो भविष्य की बात है, पर यह विजय एक ऐसी विजय है जिसकी नज़ीर संसार में नहीं मिल सकती और उसकी यादगार भी वैसी ही शानदार होगी। हम भी उस नए देवता की पूजा करने के लिए, उस विजय की यादगार कायम करने के लिए अपनी मिट्टी का दीपक लेकर खड़े होते हैं। वह स्वाधीनता को अंतरात्मा की मुक्ति से जोड़ते हैं। इसका अर्थ है कि यदि कोई मानसिक स्तर पर भी किसी से दबाव महसूस करता है तो भी वह पराधीन है। वह कहते हैं कि यदि आज हम कुछ क्षणिक स्वार्थों में फंसकर अपना कर्तव्य पूरा नहीं करेंगे तो उसका सबसे ज़्यादा नुकसान युवाओं को उठाना पड़ेगा, जिसके हृदय में जवानी का जोश है, यौवन की उमंग है, जो अभी दुनिया के धक्के खा खाकर हतोत्साह नहीं हुआ, जो अभी बाल बच्चों की फिक्र से आज़ाद है, अगर वही हिम्मत छोड़कर बैठा रहेगा तो मैदान में आएगा कौन? फिर क्या उसका उदासीन होना इंसाफ की बात है? आखिर यह संग्राम किस लिए छिड़ा है? कौन इससे सबसे ज़्यादा फायदा उठावेगा? कौन इस पौधे के फल खावेगा? इसके साथ ही वह हिंदुओं और मुसलमानों को अपने मतभेद भुलाकर आज़ादी के आंदोलन में भाग लेने के लिए प्रेरित कर रहे थे। वे दोनों धर्मों के लोगों को सबसे पहले हिंदुस्तानी मानने की बात कह रहे थे। इसके लिए वह अठारह सौ सत्तावन के संग्राम का उदाहरण भी पेश कर रहे थे, जिसमें हिंदू मुसलमान दोनों मिलकर लड़े थे। वे मुसलमानों को फटकारते हुए टिप्पणी करते हैं, आज तक कोई ऐसा मुस्लिम संगठन नहीं हुआ जो मुस्लिम जनता की सांसारिक दशा को सुधारने के लिए प्रयत्न करता है। हाँ, उनकी धार्मिक मनोवृत्ति से फायदा उठाने वालों की कमी नहीं है। महात्मा गांधी खादी का प्रचार दिलो जान से कर रहे हैं। इससे मुसलमान जुलाहों का फायदा हिंदू कोरियों से ज़्यादा नहीं तो कम भी नहीं है। लेकिन जहां इस सूबे के छोटे से छोटे शहर से महात्मा जी को थैलियां भेंट की, अलीगढ़ ने केवल सूखा एड्रेस देना ही काफ़ी समझा। यह मुस्लिम मनोवृत्ति है। ऐसे में सभी को इस आंदोलन में शामिल होना चाहिए, जिससे गांधी जी देश को ब्रिटिश शासन से मुक्त कराने में सफल हो सकें। वे मानते थे कि देश की भाषाओं में आवाजाही बढ़नी चाहिए, तभी देश के लोग एक दूसरे से परिचित हो सकेंगे और तभी भारत की एकता और मजबूत होगी। नवंबर 1935 की हंस की संपादकीय में लिखा है उन्होंने, देश की सब भाषाओं में किसी तरह का संबंध पैदा करना चाहिए। उनके साहित्यकारों की एक संस्था बने जिसकी बैठक कभी-कभार हुआ करे। इससे बजाय मुकाबले और द्वेष के आपस का मेल बढ़ेगा और हमारा साहित्य एक दूसरे की तरक्की में मदद कर सकेगा। विचारधाराएं तेजी से देश भर में फैलेंगी और हमारी एकता बढ़ेगी। वहीं वे आज़ादी के आंदोलन को लेकर देश का एक वर्ग जो विरोध कर रहा था उसकी असलियत भी बयान करते हैं। प्रेमचंद की भाषा सीधी सरल है, जिसमें न तो कठिन शब्द हैं और न ही किसी तरह की कोई दूसरी जटिलता। इसका कारण है प्रेमचंद की भाषा को लेकर सजगता और जनता से जुड़ने की तीव्र आकांक्षा।
वे उस भाषा में हंस की संपादकीय टिप्पणियाँ लिखते हैं, जिस भाषा को जनता बहुत आसानी से समझ लेती है। वे उस समय के जितने भी बड़े सवाल हैं, उन सभी को अपने ही अंदाज में प्रस्तुत करते हैं। इस पैमाने पर हंस के आत्मकथा अंक की भाषा हो, चाहे काशी अंक की भाषा या फिर किसी और विशेषांक की भाषा, कहीं भी जटिलता नहीं है। वह चाहे हिंदू मुस्लिम समाज के आडंबर की बात कहें या फिर सांप्रदायिकता जैसे कई परत वाली समस्या की, उनकी भाषा का स्वरूप वही बना रहता है जैसा किसी दूसरे साधारण से विषय को लेकर होता है। इस बात को एक उदाहरण से देख सकते हैं। दिसंबर 1935 की हंस की संपादकीय में भाषा को लेकर हिंदू मुसलमानों में मतभेद बना हुआ था, उसके संदर्भ में लिखते हैं, हिंदू तो आज भी लाखों की संख्या में उर्दू पढ़ते हैं, लिखते हैं और उसको अपनी मातृभाषा समझते हैं। मुसलमानों ने शुरू में हिंदी को अपनाया था, मगर अब वे हिंदी को देखना भी गुनाह समझते हैं। क्या हमारे मुसलमान दोस्त इस बात पर राज़ी होंगे हिंदी हाई स्कूल तक लाजमी कर दी जाए? हमारा यकीन है हिंदुओं को हाई स्कूल तक उर्दू को लाजमी बनाए जाने में ऐतराज़ न होगा। अगर दोनों ज़बान हाई स्कूल तक लाजमी हो जाएं तो दोनों ज़बानों का विकास इस ढंग से होगा कि वे दिन दिन एक दूसरे के समीप आती जाएंगी और एक दिन दोनों भाषाएं एक हो जाएंगी। प्रेमचंद यहाँ जिस बड़े सवाल को लेकर ज़ेरे बहस नज़र आते हैं, वह भाषा का नवीन रूप प्रस्तुत करता है। वह समाज को बारीकी से समझते हुए उसकी साझी विरासत की रक्षा करते हुए अपना तर्क प्रस्तुत करते हैं। उनका तर्क पढ़कर कोई सांप्रदायिक भी कुछ समय के लिए उस पर सोचने को मजबूर हो सकता है। ऐसे ही वे जब दुनिया के बारे में अपना विवेचन करते हैं तो उस समय भी उनकी भाषा कहीं से भी बोझिल या जटिल नहीं होती। वहीं जब वे भारत की जाति व्यवस्था की सच्चाई बयान करते हैं तो भाषा का एक अलग रूप देखने को मिलता है। मई 1932 में हंस पत्रिका में प्रकाशित लेख में लिखते हैं, जाति के बंधन इस कल कारखानों के युग में बहुत दिन तक नहीं रह सकते। अब भी लोग होटलों में खाने नहीं जाते, कहीं बाहर भी जाते हैं तो मित्रों या संबंधियों के घर ठहरते हैं। लेकिन राष्ट्रीयता इन भावों को तोड़े डालती है। कांग्रेस के स्वयंसेवकों में सभी जाति और बिरादरी के युवक एक साथ एक ही कैंप में रहते हैं, साथ खाते हैं, साथ सोते हैं। इन कैंपों में मुसलमान भी होते हैं और एकाध ईसाई भी निकल आता है।
इस भांति एक संयुक्त राष्ट्र की बुनियाद पड़ गई है। सिद्धांत रूप से तो ऊंच नीच का झगड़ा मिट गया, मंदिर भी खुलते जा रहे हैं, लेकिन देहातों में यह हवा पहुँचते पहुँचते अभी एक ज़माना लग जाएगा। आधी कठिनाई इसलिए बढ़ गई है कि अछूत स्वयं अपने को नीच समझता है और ऊँची जातियों से दूर रहना ही अपना धर्म समझता है। उपसंहार। आज की परिचर्चा से स्पष्ट होता है कि श्री शारदा, हंस, मतवाला, चाँद, माधुरी, सुधा पत्रिकाओं ने भाषा का एक ऐसा रूप प्रस्तुत किया जो विभिन्न बोलियों, भाषाओं को जोड़ता था और वर्तमान राजनीतिक, सामाजिक विडंबनाओं पर गहरे स्तर के सवाल खड़े करता था। इस सभी पत्रिकाओं में एक तरफ तो ऐसे लेख प्रकाशित किए जाते थे जो आज़ादी के आंदोलन के प्रति आम जनता को सचेत करते थे तथा साहित्य के माध्यम से जनता को समाज की वास्तविक तस्वीर भी दिखा रहे थे। प्रेमचंद, निराला, दुलारे लाल भार्गव, मुंशी नवजादिक, बनारसी दास चतुर्वेदी, जगन्नाथ दास रत्नाकर ने पत्रिकाओं की भाषा को बहुत सहज, सरल और आम बोलचाल की बनाए रखा, जिससे जनता के बीच इनके पहुँच बहुत आसानी से होती रहे। इस तथ्य को इन पत्रिकाओं में प्रकाशित लेखों, संपादकीय टिप्पणियों आदि में सहज ढंग से देख सकते हैं। माधुरी पत्रिका की भाषा में लखनऊ का ठाठ है तो मतवाला पत्र में व्यंग्य का चुटीलापन। इसके अतिरिक्त पत्रिकाओं में ऐसे लेख भी प्रकाशित होते थे जिसमें साहित्य की किसी कमी कमजोरी की तरफ सवाल खड़ा किया जाता था। इन लेखों को देखने से पता चलता है कि इनकी भाषा कहीं भी असंयमित नहीं है। 1932 में सुधा पत्रिका में प्रकाशित हिंदी रंगमंच की आवश्यकता लेख में इस तथ्य को ख़ास तौर से देखा जा सकता है। इस दौर की पत्रिकाओं ने भाषा का ऐसा रूप प्रस्तुत किया जो समाज के व्यापक हिस्से के मुहावरों, लोकोक्तियों आदि से समृद्ध थी और जिसमें दूसरी बोलियों, भाषाओं की शब्द संपदा हिंदी को समृद्ध कर रही थी। यह परंपरा आगे चलकर कुछ कमज़ोर हुई, जिसका सबसे बड़ा नुकसान भाषा को हुआ। आज की परिचर्चा में हमने जिन मुख्य बिंदुओं पर चर्चा की वे हैं श्री शारदा पत्रिका की भाषा, चाँद पत्रिका की भाषा दृष्टि, माधुरी पत्रिका की भाषा, मतवाला की भाषा, सुधा पत्रिका की भाषा और हंस पत्रिका की भाषा। अब इस विषय पर आज की हमारी चर्चा को हम यहीं समाप्त करते हैं। इस विषय से जुड़े आपके प्रश्नों और सुझावों का सदैव स्वागत है। नमस्कार।